जय हिंद दोस्तों, welcome back the Army Boy YouTube channel. तो आज का सेशन आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। आर्मी मॉक टेस्ट सीरीज में आज हम टॉप 20 मिक्सिंग प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे जो कि आपके हिस्ट्री से रिलेटेड रहेंगे। हिस्ट्री की क्लास नंबर 9 आपकी रहेगी, 8 क्लासें अभी तक नहीं देखी हुए हैं तो उन्हें भी देख लें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगी। और ये सभी 8 क्लासें जो है आपके आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, पुर्तगालियों ने भारत में सर्वप्रथम फैक्ट्री कहाँ स्थापित करी थी? यहाँ आपके डच आए थे, पुर्तगाली आए थे, अंग्रेज आए थे, तो सभी ने कुछ ना कुछ आपका करा था। मैक्सिमम पुर्तगालियों, फ्रांसीसियों और अंग्रेजों ने फैक्ट्री स्थापित करी थी। पहली फैक्ट्री किस किस ने स्थापित करी थी ये पता आपको होना चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो पुर्तगालियों द्वारा जो पहली फैक्ट्री स्थापित की गई थी यह कहाँ की गई थी? कालीकट में करी गई थी। कहाँ? कालीकट में करी गई थी। कुछ क्वेश्चन के आंसर आपको जो है इंग्लिश में नहीं मिलेंगे, तो इंग्लिश वाले स्टूडेंट जो है थोड़ा ध्यान से सुने, ठीक है। कालीकट में पहली फैक्ट्री जो है पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी। क्वेश्चन नंबर 2 आपके सामने, किसे जहांगीर ने खान की उपाधि से सम्मानित किया था? ये एक अंग्रेज थे जिसे जो है किसने, जहांगीर ने, मुगल शासक जहांगीर ने जो है कौन सी उपाधि दी थी? टाइटल दिया था खान का। हॉकिंस को, टॉमस रो को, एडवर्टाइज को या इनमें से कोई नहीं? जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। जहांगीर द्वारा किस व्यक्ति को खान की उपाधि प्राप्त की गई थी? तो क्या था इनका नाम? हॉकिंस इनका नाम था। क्या था? हॉकिंस। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने, भारत में 1612 ईस्वी में अंग्रेजों ने पहली अपनी पहली फैक्ट्री कहां स्थापित करी थी? Where did was British first set up their first factory in Indian in nine sixty nine sixty twenty AD, यानी 1612 में भारत में अंग्रेजों द्वारा पहली फैक्ट्री कहां स्थापित की गई थी? गोवा में, बंगाल, हुगली में, अर्काट में या फिर सूरत में। तो कहां पहली फैक्ट्री लाई गई थी आपकी? सूरत में पहली फैक्ट्री लगाई गई थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट रहेगा। पहले पूछा था पुर्तगाल का, पुर्तगालियों ने कहां पर लगाई थी? कहां लगाई थी? कालीकट में। और अंग्रेजों ने सबसे पहली फैक्ट्री सूरत में लगाई थी। क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने, भारत में फ्रांसीसी ने अपना सबसे पहला कारखाना निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर स्थापित किया था? फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना जो है कहां स्थापित किया था? सूरत में, माफ करें ऑप्शन नंबर ए आपका सही कर लें, कहां? सूरत में, पुलिकट में, कोची में या फिर कासिम बाजार में। तो राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रांसीसियों द्वारा जो पहला कारखाना खोला गया था ये भी कहाँ खोला गया था? सूरत में खोला गया था और अंग्रेजों ने पहली फैक्ट्री ही सूरत में खोली थी। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर कौन था? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन यहां से क्वेश्चन रिपीटेड रहते हैं, आपको फिर से बता दूं यहां से क्वेश्चन रिपीटेड रहेंगे, आपके एग्जाम में डेफिनेटली पूछे जाएंगे, तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। क्वेश्चन पूछता है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का प्रथम गवर्नर कौन था? Who was the first governor of the British East India Company? Thomas Thames, Ralph Keach, Robert Clive या फिर टॉमस रो। राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा option number A Thomas Smith. Thomas Smith इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने, कैप्टन विलियम्स हॉकिंग्स किस जहाज से भारत आया था? कैप्टन विलियम हॉकिंग्स जो है ये कौन से जहाज से क्या आया था? भारत आया था। By which ship did Captain William Hawkins reach India reach India? Hector जहाज से, ठीक है, हेक्टर जहाज से, ड्रैगन जहाज से, दोनों से या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, भारत में हॉकिंग्स जो है ये कौन से जहाज से आया था? राइट आंसर क्या रहेगा? हेक्टर इसका राइट आंसर रहेगा, ठीक है, हेक्टर जो है इसका राइट आंसर रहेगा, ऑप्शन नंबर ए इसका दोस्तों सही कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर सात दोस्तों आपके सामने, वाड़ी वंश का युद्ध 1760 में अंग्रेजों का नेतृत्व किसने किया था? क्वेश्चन से दो क्वेश्चन बने हैं। वाड़ी वंश का युद्ध कब हुआ? 1760 में। इसमें जो है अंग्रेजों का नेतृत्व यानी अंग्रेजों का सेनापति कौन बना था, ये लीडर कौन बना था? Sir Eyre Coote, Tom Smith, Thomas Roe या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन बोलो तो इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर रहेगा option number A sir Eyre Coote. Sir Eyre Coote जो थे वाड़ी वंश के युद्ध में अंग्रेजों के लीडर थे। क्वेश्चन नंबर आठ आपके सामने, भारत का बादशाह उस समय कौन था जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी? यह क्वेश्चन बोलूं तो मोस्ट मोस्ट या वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उस समय भारत का राजा कौन था जब ईस्ट इंडिया, माफ करें, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हुई थी। ऑप्शन आपके इस प्रकार से हैं, औरंगजेब, जहांगीर, अकबर या फिर हुमायूं। कभी कभी एग्जामिनर पूछता है कि किसके शासनकाल में हुई थी या किस वंश के शासनकाल में हुई थी। जैसे मौर्य दे देगा, मुगल दे देगा और कोई दे देगा। तो मौर्य अंग्रेज मुगल काल में इसकी स्थापना हुई थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की। किसके काल में? अकबर के काल में। ठीक है, किसके काल में? अकबर के काल में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, वाड़ी वंश के युद्ध में किसने किसे हराया था? Which how defended home in the battle of Wadi वंश। तो वाड़ी वंश का युद्ध कब हुआ था? 1760 में, जिससे किसके किसके मध्य हुआ था? फ्रेंचों ने ब्रिटिश को हराया था, ब्रिटिश ने डच को हराया था, ब्रिटिश ने फ्रेंच को हराया था, डच ने ब्रिटिश को हराया था। तो हुआ किन के मध्य था? ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच हुआ था। किसके बीच हुआ था? ब्रिटिश और फ्रेंच। ठीक है, कहाँ है? ब्रिटिश और फ्रेंच। ठीक है, ब्रिटिश और फ्रेंच के बीच हुआ था, यानी ऑप्शन नंबर ए और सी आपके आगे। और हराया किसने किसे था, अब ये कंफर्म करो। तो याद रखना है अंग्रेजों ने जो है किसे हराया था? फ्रेंच को हरा दिया था, ब्रिटिश डिफेंडेड फ्रेंच। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने, निवेदन में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? Which of the following is not a correct match? Ellora, Shaka, Mahabalipuram, Rashtrakuta, Meenakshi मंदिर, पल्लव, खजुराहो, चंदेल। जल्दी से बताइए इनमें से कौन सा इनकरेक्ट यानी गलत है? एलोरा, शक, महाबलीपुरम, राष्ट्रकूट, मीनाक्षी मंदिर, पल्लव, खजुराहो, चंदेल। बिल्कुल सही ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। खजुराहो का निर्माण जो है किसने करवाया था, ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके सामने, बड़ा इमामबाड़ा कहाँ स्थित है? बड़ा इमामबाड़ा कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन आपके सामने है आगरा, लखनऊ, पटना या फिर Allahabad. Where is the Bada Imambara situated यानी लोकेटेड? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी लखनऊ इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह, हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल जो है कहाँ अवस्थित है यानी कहाँ स्थित है? Where is Hawa Mahal located? Bangalore, Chhattisgarh, Delhi या फिर जयपुर। बेंगलुरु, छत्तीस, दिल्ली या फिर जयपुर, कहाँ पर स्थित है हवा महल जो है आपका ऑप्शन नंबर डी जयपुर में स्थित है। चलिए यहाँ से एक और क्वेश्चन होमवर्क के लिए पूछ लेते हैं। आपको बताना है हवा महल का निर्माण जो है किस व्यक्ति द्वारा करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह, प्रसिद्ध चेतक घोड़ा किससे संबंधित है यानी किस व्यक्ति से संबंधित है चेतक घोड़ा? The famous Chetak horse is related to Shivaji, Lakshmibai, Akbar, या फिर महाराणा प्रताप। जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा। तो राइट आंसर रहेगा option number D Maharana Pratap. किस व्यक्ति से संबंधित है? महाराणा प्रताप से संबंधित है चेतक घोड़ा। क्वेश्चन नंबर चौदह, निम्नलिखित में से कौन सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र है? इनमें से सबसे प्राचीन वाद्य यंत्र कौन सा है? Which of the following is oldest musical instrument, oldest musical interest, माफ करें इंस्ट्रूमेंट, यानी सबसे पुराना वाद्य यंत्र कौन सा है? सितार, तबला, सरोद या फिर वीणा। तो राइट आंसर क्या रहेगा? इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, वीणा जो है ये सबसे पुराना वाद्य यंत्र है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन अंग्रेजों अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने किया था? बैटल ऑफ प्लासी कब हुई थी? सत्रह सौ सत्तावन में आपकी हुई थी, सेवेंटी फिफ्टी सेवन में हुई थी। Who lead the English army, England army या English army? Robert Clive, Hector Munro, Warren Hastings या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका युद्ध कब हुआ था प्लासी का? सतारह सौ सत्तावन में आपका युद्ध हुआ था। और इसमें जो है कौन किसे हराया था ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और इसका अंग्रेजों का नेतृत्व किसने करा था? रॉबर्ट क्लाइव ने करा था। Robert Clive option number A right रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह आपके सामने, बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौसठ में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करने वाला कौन था? अब बक्सर का युद्ध जो है कब हुआ था? सत्रह सौ चौसठ में आपका बक्सर का युद्ध हुआ था। और ये किसके मध्य हुआ था ये भी कमेंट बॉक्स में आपको जरूर बताना है। और आपके लिए क्वेश्चन यहाँ पूछ रहा है कि अंग्रेजी सेना का नेतृत्व किसने करा था और बारी में बक्सर का युद्ध भी अंग्रेज जीत गए थे, ठीक है, माफ करें बक्सर का युद्ध, बक्सर बक्सर बक्सर, तो ठीक है याद नहीं आ रहा, मेरे ख्याल से बक्सर का युद्ध अंग्रेज जीत गए थे। इसमें नेतृत्व किसने करा था अंग्रेजी सेना का? तो इसका नेतृत्व करा था हेक्टर मुनरो ने। हेक्टर मुनरो जो है बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करा था। ऑप्शन नंबर सी राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह इंपॉर्टेंट या मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बंगाल का द्वैत शासन कब से कब तक चला था? बंगाल का द्वैत शासन जो है कब से लेकर कब तक चला था? सत्रह सौ सत्तावन से सत्रह सौ सतासी, सत्रह सौ चौंसठ से सत्रह सौ तिरानवे, सत्रह सौ सैंतीस से सत्रह सौ बहत्तर, सत्रह सौ साठ से लेकर सत्रह सौ तिरानवे। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो याद रखें, क्वेश्चन एग्जाम में आपके पूछ सकता है। तो राइट आंसर क्या रहेगा? बंगाल का द्वैत शासन जो है ये कब से कब तक चला था? सत्रह सौ पैंसठ से लेकर सत्रह सौ बहत्तर तक चला था, यानी कितने साल? पाँच दो सात साल से आपका ये चला था, सात साल करीबन चला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष सतारह सौ अट्ठानवे में लॉर्ड वेल्सली द्वारा प्रस्तावित सहायक संधि को स्वीकार करने वाला सबसे पहला भारतीय शासक कौन था? लॉर्ड वेल्सली द्वारा प्रस्तावित सहायक संधि, सहायक संधि को स्वीकार करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? अवध का नवाब, हैदराबाद का निजाम, कर्नाटक का नवाब, मैसूर का राजा। किसके द्वारा जो है सहायक संधि सत्रह सौ अट्ठानवे में स्वीकार की गई थी? किसके द्वारा? हैदरा के निजाम, हैदरा के निजाम द्वारा ये पह-, सबसे पहले सहायक संधि को स्वीकार किया गया था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपके सामने, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल और वायसराय कौन था? भारत का प्रथम गवर्नर जनरल साथ में पहला वायसराय कौन था? Who was the first governor general and viceroy of India? Lord, Lord रहने दे, ठीक है, हेस्टिंग्स, कैनिंग, मिंटो या फिर कर्जन। तो जल्दी से बताइए राइट आंसर क्या रहेगा? Who was the first governor general और वायसराय ऑफ इंडिया? तो राइट आंसर रहेगा Canning, option number B. Question number बीस आपके सामने, तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध या फिर इसे मैसूर आंग्ल युद्ध भी कहते हैं, तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के साथ कौन सी संधि करी थी? कौन सी संधि जो है तीसरे मैसूर युद्ध को जो है रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने करी थी? मंगलोर की संधि, श्रीरंगपट्टम की संधि, मैसूर की संधि या फिर वीदनपुर की संधि। राइट आंसर क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, श्रीरंगपट्टम की संधि करी थी तीसरे मैसूर आंग्ल युद्ध में टीपू सुल्तान ने। चलिए जल्दी से बताइए बीस में से कितने क्वेश्चन आपके सही थे। स्कोर आपको जरूर बताना है, स्कोर आपका जितना भी रहे। बाकी आपको वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करके बताना है वीडियो आपको कैसी लगी। बाकी वीडियो देखते रहें, मिलते हैं एक और शानदार वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।